दोस्तों, क्या आपको पता है आज इस देश के सबसे शक्तिशाली इंसान कौन है? वो हैं mister Modi, prime minister Modi. लेकिन क्या Prime Minister Modi ji ने कभी ये बनने के लिए कोई तैयारी की है कि, और अगर नहीं किया तो क्या ऐसी व्यवस्थाएं हैं जहां से कोई सीख सकता है इस तरह से पॉलिटिशियन बनना, राजनेता बनना, politics में कैसे शामिल होना, और अगर नहीं सीख सकता तो क्या इसकी ज़रूरत नहीं है? दोस्तों, हमारे आसपास बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो आईएएस की कोचिंग करते हैं, डॉक्टर बनना चाहते हैं, सब बनना चाहते हैं, लेकिन एक राजनेता कोई बनना चाहे, कोई politics ज्वाइन करना चाहे, politics में आना चाहे, तो उसके लिए कोई इंस्टीट्यूशन बहुत ज़्यादा नहीं है। तो उस इंस्टीट्यूशन की कमी पूरी करने के लिए आ गया हूं मैं। मेरा नाम है संदीप और मैंने पीएचडी किया है पॉलिटिकल साइंस में जेएनयू से, एमफिल किया है एजुकेशन प्लानिंग और पॉलिसी मेकिंग में एमएचआरडी और नीपा। पहले भी मैंने हिंदू कॉलेज से पढ़ाई करी है, एनडीए के एसएसबी निकाला है, यूपीएससी मेंस लिखे हैं। इन सारे एक्सपीरियंस के मुझे politics में इंटरेस्ट है, मैं लगातार डिबेट करता रहा हूँ। भी लोकतांत्रिक व्यवस्था के लिए ना सिर्फ डिबेट जरूरी है, एक बेहतर डिबेट जरूरी है। एक बेहतर डिबेट जहां पे आप किसी और को अंधभक्त बोल के उसके आर्ग्यूमेंट खारिज ना करें, किसी और को आप माओइस्ट बोल के आर्ग्यूमेंट खारिज ना करें, उससे बातें करें, डायलॉग करें, और जहां पे अच्छे लीडर्स की आपको पहचान हो, चाहे वो अटल जी हों, चाहे वो नेहरू जी हों, और एक क्रॉस पार्टी जो अच्छे पॉलिटिशियंस हैं उनके बारे में इनको लेके अगर देखेंगे तो हजारों चैनल हैं, हजारों चीजें हैं, हर दिन कोई ना कोई सिखा रहा हो। खाना इंपॉर्टेंट है, लेकिन क्या राजनीति इंपॉर्टेंट नहीं? हर जगह हर इंसान हर चौराहे पर राजनीति करना चाहता है, लेकिन उसके लिए कोई नहीं है। तो ये चैनल इसलिए है क्योंकि जिस तरह से आर्ट ऑफ कुकिंग होती है, आर्ट ऑफ ड्रेसिंग होती है, वैसे ही आर्ट of politics भी होती है। और पुराने समय में ये माना जाता था, जब भी आप बड़े-बड़े राजाओं के बारे में जानेंगे, उन लोग को सिखाया जाता था कि राजनीति कैसे करते हैं, उन लोग को सिखाया जाता था कि बोलते कैसे हैं। चाहे ग्रीक सोसाइटी में जाएं, अरिस्टोटल लोग थे, वो लोग सिखाते थे कि आप अच्छे पॉलिटिशियन कैसे बनते हैं, टोन कैसे बदलते हैं, किसी से किस लहजे में बातें करते हैं, वो सारी चीज़ें सिखाई जाती थी। तो जो राजाओं को सिखाया जाता था वो आज आम जनता को सिखाया जाएगा, क्योंकि अब राजतंत्र नहीं है, लोकतंत्र है। तो पहला रीज़न है क्योंकि ये निग्लेक्टेड फील्ड है, इसलिए हम इसको करना। दूसरा रीजन है पक्ष और विपक्ष को दुश्मन जैसे बना देने की वजह से जो डायलॉग की पॉसिबिलिटी खत्म होती जा रही है, उस वजह से भी अपने जैसे सोचने वालों के साथ हम डिबेट कर सकते हैं, डिस्कशन कर सकते हैं, और क्या वो मजेदार होगा? नहीं होगा। तो हमें जितनी जरूरत है पक्ष की, उतनी ही जरूरत है अपोजिशन की भी। तो दोनों जरूरतों को पूरा करने के लिए, एक अच्छा डिबेट करने के लिए, ताकि मुद्दे पे बातें हों, और उसके लिए आपको पता होना चाहिए कि आइडियोलॉजी क्या है, पता होना चाहिए भारत का इतिहास क्या है, भारत की राज्य व्यवस्था क्या है, भारत के पॉलिटिशियंस क्या हैं, भारत की विदेश नीति क्या है, और सारी बातें जानने के लिए भी चैनल शुरू किया गया है। वो सारी बातें आपको सिखाई जाएगी। अब कुछ और बातें भी हैं जिनकी वजह से ये चैनल बनाया गया है। तीसरा रीजन अगर आप देखेंगे तो जो स्किल सेट है, जो पॉलिटिशियन बनना चाहते हैं या बनने की कोशिश कर रहे हैं, उनको रोल मॉडल बहुत ज़्यादा पता नहीं है कि कौन पॉलिटिशियंस हैं जिनके साथ उनकी पर्सनालिटीज मैच करती हैं, किस पॉलिटिशियन जैसा वो बन सकते हैं, कौन-कौन से पास्ट में पॉलिटिशियंस थे और नेता थे जिनके जैसा आपके अंदर क्वालिटी है या बनना चाहें। तो जो अच्छे पॉलिटिशियंस थे, जो अभी के दौर में अच्छे पॉलिटिशियंस हैं, जो अच्छे से अपनी बातें रखते हैं, अच्छे से अपनी बातें कहते हैं, जिनमें गुड पॉलिटिशियन क्या होता है, गुड लीडर क्या होता है, उन सब चीज़ों के बारे में भी अंडरस्टैंडिंग बनाने के लिए इस चैनल पे बहुत सारी जानकारी मिलेगी।
चौथा रीजन है चैनल बनाने का, politics एज ए कैरियर भी आपको देखना चाहिए। जब आप आईएएस को एज ए कैरियर देखते हैं, डॉक्टर्स को देखते हैं, इंजीनियर्स को देखते हैं, तो politics एज ए कैरियर क्यों नहीं देखना चाहिए? हम लोग ये क्यों एज्यूम कर लेते हैं कि जो लोग भी राजनीति करेंगे वो सिर्फ सेवा भाव से आते हैं? आप करियर भाव से भी आ सकते हैं। क्या जो लोग आईएएस बनते हैं केवल सेवा भाव से जानते हैं? सिमिलर तौर पे चौथा रीजन है कि politics एज ए कैरियर के लिए भी आपको इन चीज़ों की ज़रूरत होगी, जहां पे आप सीख पाएंगे कि कैसे आप politics कर सकते हैं, politics में कितने तरह के काम होते हैं, चाहे कैंपेन मैनेजमेंट हो गया, पॉलिटिकल कम्युनिकेशन हो गया, स्पीच राइटिंग हो गया, सोशल मीडिया हैंडलिंग, ऐसे बहुत सारे काम हैं जहां आप कैरियर बना सकते हैं। तो चौथा रीजन ये हो गया। पांचवा रीजन है कि भारत की जो लोकतांत्रिक परंपराएं रही हैं, दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र माना जाता है, मदर ऑफ डेमोक्रेसी कहा जाता है, जो अभी मिनिस्ट्री ने करा है। अब इन परंपराओं को बचाने वाला कोई तो चाहिए जो अच्छे से डिबेट कर पाता हो, अच्छे से अपनी बातें कर पाता हो, तो केवल पक्ष और विपक्ष में ना बातें करता हो, जो देश के बारे में सोचता हो और पार्टी और उन चीज़ों के बियॉन्ड उठ के सोचता हो। तो ऐसे अगर नेताओं को तैयार करना है, अपने भगत सिंह, सुभाष चंद्र बोस, गांधी जी, नेहरू जी, इन लोग की परंपराओं को अगर बचाना है, doctor M B R Ambedkar, Sardar Patel, ऐसे लोगों की परंपराओं को बचाना है, तो आपको एक जगह चाहिए जहां पे बहुत सारे नॉलेज मिले, बहुत सारी अंडरस्टैंडिंग मिले, और जहां पे ये गोल ना हो कि आप मेरे जैसा सोचें। इस चैनल का कभी भी ये गोल नहीं होगा कि आप जो मैं कह रहा हूं वैसा सोचें, नहीं, हमेशा आप अपने हिसाब से सोचिए। आपको अपने हिसाब से सोचने के लिए कौन से आर्ग्यूमेंट्स, कौन से स्किल की जरूरत होगी वो यहाँ से, जैसे कोचिंग्स होती हैं डॉक्टर वो बनाने की, तो आप सर्जन बनना चाहते हैं, आप हड्डी का डॉक्टर बनना चाहते हैं, आप एमडी करना चाहते हैं, वो आपकी चॉइस है। मेरा काम है आपको बायोलॉजी पढ़ाना, वैसे ही उनका मेरा काम है आपको politics. अब हम क्या करने वाले हैं इस चैनल पे, वो बातें बता देता हूं मैं आपको। इसमें चार पांच लेवल के काम होंगे। पहला होगा कि आपका इंडिविजुअल डायग्नोस, कि क्या आप politics के लिए रेडी हैं या politics में किस डोमेन में आप ज़्यादा बेहतर काम कर सकते हैं। तो पर्सनल जो diagnosis होगा, जहां पे आप खुद को जान पाएंगे कि आपका नॉलेज लेवल क्या है, आपका स्पीकिंग एबिलिटी कितना है, आपका पॉलिटिकल कम्युनिकेशन कितना है, आप मैनेजमेंट कितना अच्छा कर पाते हैं, और भी जो जितनी ही बातें हैं वो सारा diagnosis होगा, ताकि आप सही से सिचुएट कर पाएँ कि किस पॉलिटिकल पार्टी के साथ आप ज़्यादा अलाइन करते हैं, अंतर आत्मा आपके साथ किन के साथ आप गवाही देती है। और अगर आप ये नहीं करते हैं तो बाद में हर चार साल बाद, पाँच साल बाद आपकी अंतरात्मा से एक नई आवाज़ आएगी, आप पार्टी बदलेंगे और उससे आपकी क्रेडिबिलिटी खराब होती है। कोई भी अगर ये बोलता है कि पार्टी बदलने, बदल लेनी चाहिए, कोई भी लीडर आपको नहीं बोलेगा कि पार्टी बदलने से उसको बहुत ज़्यादा फायदा होता है, क्रेडिबिलिटी पे असर। दूसरा काम हम करेंगे, आपको इंडियन हिस्ट्री बताएंगे। अगर आप भारत के इतिहास के बारे में नहीं जानते तो भारत में राजनीति फिर बहुत ज़्यादा वो नहीं है। जो भी अच्छे नेता हैं, जो भी अच्छा कर पाते हैं, क्योंकि उनको भारत के अंदाज़ा है, भारत के इतिहास की जानकारी है, और वो बार-बार आपको स्पीचेज में अलग-अलग जगह पे दिख जाएगा। तो आपको इंडियन हिस्ट्री के बारे में, जो एक पॉलिटिकल हिस्ट्री है, उसके बारे में बहुत सारी जानकारी यहाँ पे उपलब्ध कराई जाएगी। तीसरा काम किया जाएगा, आपको पॉलिटिकल जो अंडरस्टैंडिंग है, चाहे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में है, इंडियन polity के बारे में है, इंडियन गवर्नेंस मॉडल के बारे में है, वो चीज़ें आपको पता होनी चाहिए कि इंडिया का मॉडल कैसा है, यहाँ की जुडिशरी कैसी है, यहाँ पे विधायिका क्या होती है, कार्यपालिका क्या होती है। हम में से बहुत लोग इन्वॉल्व होते हैं ऐसी डिबेट्स में और हमें विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका के बीच में फ़र्क तक नहीं पता होता।
तो ये जो पॉलिटिकल लैक है उसको भरने का भी काम किया जाएगा यहाँ पे। तो आपको हिस्ट्री बताई जाएगी, आपको politics बताई जाएगी, polity बताई जाएगी, आपको इंडिविजुअल Diagnosis किया जाएगा। चौथे लेवल पे जो काम किया जाएगा वो है जियोग्राफी की अंडरस्टैंड। अब कोई इंसान है जो यूपी में politics करना चाहता है, वहाँ पे करियर बनाना चाहता है, कोई इंसान है जो केरला में politics करना चाहता है, कोई इंसान तमिलनाडु में, क्या सब लोगों को सेम स्किल सेट चाहिए या सिमिलर तरीके से किया जा सकता है? शायद नहीं। अगर एक ही तरीके से किया जाता तो जो लोग केंद्र में हैं, जो लोग यूपी जीतते हैं वही केरला जीतते हैं। अलग क्यों जीतते हैं? क्योंकि अलग अलग मुद्दे हैं, अलग अलग चीज़ें हैं। तो जियोग्राफी की अंडरस्टैंडिंग होना, कौन से मुद्दे किस स्टेट में इंपॉर्टेंट है, वहाँ की मुद्दे अभी क्या चल रहे हैं, कौन से इंपॉर्टेंट डिबेट्स चल रहे हैं, किस तरह के लोग समझते हैं, किस तरह के लोगों को सपोर्ट करते हैं, उसकी अंडरस्टैंडिंग चौथे लेवल पे बनाई जाएगी। और पांचवें लेवल पे जो काम होगा वो होगा जब ये सब चीज़ें आपको पता चल जाएंगी तो आप इन चीज़ों का यूज करके एक नैरेटिव कैसे बनाते हैं। आज का जो बैटल है politics का वो सिर्फ सोशल वर्क का नहीं है, वो सोशल मीडिया का ज़माना है, नैरेटिव्स बनाने का, अपनी कहानियाँ बनाने का, अपनी कहानियाँ लोगों तक पहुँचाने का ज़माना है। तो वो सारी बातें सिखाई जाएंगी और इसी चैनल पे धीरे धीरे करके वीडियोज़ आते रहेंगे। आप बने रहिए, देखते रहिए और सिर्फ फन होने वाला है इस चैनल पे, आपको सिर्फ कहानियाँ सुनाई जाएंगी, कोई वो नहीं। आप सीखिए, जाइए, डिबेट्स कीजिए, यहाँ पे भी जो चीज़ें आपको लगती है उस पर कमेंट करके बताइए। और यहाँ पे मेल एड्रेस भी है, बाकी चीज़ें भी हैं, जिसको भी कनेक्ट करना है, पर्सनल गाइडेंस चाहिए, सारी चीज़ें चाहिए, आप बिल्कुल कनेक्ट कीजिए और मेल कीजिए और जो भी आपको हेल्प चाहिए होगी पर्सनल वो प्रोवाइड कराई जाएगी। टोटल ने कहा है कि राजनीति जो होती है वो इंसान का अल्टीमेट गोल हो, मतलब जब आप राजनीति करते हैं तभी आप रियलाइज़ कर रहे हैं कि आप इंसान हैं। तो उस इंसान बनने की जर्नी में शुरुआत करते हैं इस पहले वीडियो के साथ। मेरा नाम है संदीप सिंह, इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद।